आइए बात करते हैं PERCENTAGE TYPE 4 की। टाइप स्टार्टिंग के तीन टाइप 1 2 3 मैंने यूट्यूब शॉर्ट्स Dhairya चैनल पे अपलोड कर दिया, आप वहां से देख लीजिए। PERCENTAGE TYPE 4 की जब बात करेंगे तो यहाँ पे A into B is equal to C वाला टाइप है। इसका मतलब कि मान लीजिए मैंने कोई RECTANGLE ले लिया, उसका लेंथ है ब्रेड्थ है, तो मान लीजिए लेंथ को बढ़ाया ब्रेड्थ को घटाया तो फाइनल एरिया में क्या अंतर आएगा। ऐसे ही मान लीजिए कि कोई हमें डिस्टेंस ट्रेवल करना है तो मान लीजिए मैंने स्पीड बढ़ा दिया और हमारा टाइम जो है तो ऑटोमेटिकली वो घट जाएगा। तो इस तरीके से ही चीज़ें चलती हैं कि दो चीज़ों में अगर कोई अंतर हो जाए तो तीसरे पे क्या असर पड़ेगा। मान लीजिए कि ए है बी है और वो दोनों गुना करके सी आता है, ए मैंने बढ़ा दिया बी बढ़ा दिया, सी पे क्या अंतर होगा, अगर ए घट गया बी तो सी पे क्या अंतर होगा। इस तरीके की चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करते हैं। एक RECTANGLE है, उस RECTANGLE का आप यहाँ पे देखिए कि एक RECTANGLE है और RECTANGLE का जो लेंथ है इसको हमने बढ़ाया, ब्रेड्थ को भी हमने बढ़ाया, तो डेफिनेटली हमारा एरिया भी बढ़ जाएगा। सवाल भी यही कह रहा है कि हमारा जो लेंथ है वो 7% से बढ़ा है, ब्रेड्थ 8% से बढ़ा, तो एरिया कितने से बढ़ जाएगा। ऐसे सवालों में जब भी दो यूनिट्स हों, जब भी दो यूनिट्स हों, जब भी दो यूनिट्स हों तो हमेशा हम फॉर्मूला लगाते हैं x plus y plus x into y upon hundred. इसी फॉर्मूला पे हम चलते हैं और इसी से हमारा सवाल बन जाता है। सिंपल सी बात है कि हम साइन का ध्यान रखेंगे। आप देखिए कि यहाँ पे केस 1 में क्या कह रहा है कि लेंथ हमारा प्लस सेवन परसेंट हुआ है क्योंकि वो बढ़ा है, और ब्रेड्थ हमारा जो है वो प्लस एट परसेंट है क्योंकि वो भी बढ़ा है। तो इसीलिए एरिया पे क्या चेंज आएगा, एरिया हो जाएगा एक्स प्लस वाई प्लस, तो यहाँ से आप एक्स प्लस वाई अगर ना भी लें तो आप लेंथ के फॉर्मूला से अगर इसको अगर हम पुट करेंगे तो ये हो जाएगा L plus B plus L into B upon hundred, ये हमारा नेट चेंज आ जाएगा। और ये हो जाएगा seven plus eight plus seven into eight upon hundred, और ये हो जाएगा हमारा फिफ्टीन प्लस पॉइंट फाइव सिक्स, और टोटल हमारा नेट एरिया चेंज होगा fifteen point five six percent का इंक्रीज होगा। अगर मान लीजिए टाइप 2 में हम लेते कि हमारा लेंथ भी 7% से डिक्रीज हो जाता और ब्रेड्थ भी अगर 8% से डिक्रीज हो जाता तो एरिया क्या होता फिर, तो अब एरिया जब होगा हमारा वो हो जाएगा माइनस सेवन, और उसके बाद फिर हमारा, आ, ये हो जाएगा प्लस, फिर यहाँ पे माइनस एट, फिर प्लस, क्योंकि साइन हमें मस-, साइन हमें ध्यान रखना है, फिर माइनस सेवन इंटू, फिर यहाँ से आप देखिए कि माइनस सेवन, हाँ यहाँ से आप ठीक से, हाँ minus seven into minus eight upon hundred, तो ये आ जाएगा minus seven minus eight plus, point five six, और इस तरीके से इसका आंसर आ जाएगा 14.44% का डिक्रीमेंट होगा हमारा आंसर।